Digital thermometer को Fahrenheit से सेंटीग्रेड या सेंटीग्रेड से Fahrenheit में कैसे कन्वर्ट करें, आज के वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, सबसे पहले हमने थर्मामीटर को ऑन किया तो ये देखिए आपको साइड में दिखाई दे रहा है डिग्री Fahrenheit, यानी कि ये जो रिजल्ट इस समय थर्मामीटर देने वाला है वो डिग्री Fahrenheit के अंदर देने वाला है। इसको डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करने के लिए हम एक बार बटन को इसको दबाएंगे और थर्मामीटर को बंद करेंगे और उसके बाद इस बटन को दबा के रखेंगे जब तक कि डिग्री Fahrenheit डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट ना हो जाए। आप देखिए ये डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट हो चुका है, डिग्री सेंटीग्रेड ब्लिंक कर रहा है। अब इससे आप जो भी रिजल्ट लेंगे वो डिग्री सेंटीग्रेड में आपको दिखाएगा। अब इसका अगर आप डिग्री Fahrenheit में कन्वर्ट करना है तो अगेन आपने एक बार आप बंद करके उसके बाद फिर बटन को दबा के रखेंगे तो ये डिग्री Fahrenheit में कन्वर्ट हो चुका है। और ऐसे ही मेडिकल इक्विपमेंट्स और मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए चैनल को करिए subscribe और बेल आइकन को दबाइए। Bye bye.